Front trading का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Front trading का मतलब होता है कि जब कोई भी व्यापारी या ब्रोकर जो होता है वो किसी अग्रिम जानकारी का लाभ उठाते हुए अपने ऑर्डर करता है या किसी चीज़ में ट्रेडिंग करता है तो उसको Front trading कहते हैं। इसको मैं थोड़ा एक उदाहरण से आपको समझा देता हूँ। मान लीजिए कि कोई एक व्यक्ति है, वो शेयर मार्केट में ट्रेडिंग करता है और कुछ दो तीन कंपनी ऐसी हैं जिनके बारे में कुछ खबरें उसे पहले मिल जाती हैं, यानी कि या तो मैनेजमेंट में कोई उसका बंदा है या कोई उसकी ऐसी साठगांठ है कि कंपनी में जो भी होने वाला होता है, कंपनी में कुछ पॉजिटिव या नेगेटिव, तो उसकी खबर उसे पहले मिल जाती है और उस खबर के हिसाब से वो शेयर्स को खरीद देता है या बेच देता है, तो उसको Front trading कहा जाता है। जबकि बाकी लोगों को वो इन्फॉर्मेशन बाद में मिलेगी तो फिर बाद में लोग उस हिसाब से एक्शन लेंगे, लेकिन उसने पहले ही एक्शन ले लिया है तो उसकी वजह से वो फ़ायदे में रहता है। तो ऐसी ट्रेडिंग जो होती है उसे उसे Front trading या front-running कहा जाता है। इसमें जो ब्रोकर है वो अपने जो या तो बाकी लोग मान लीजिए किसी चीज़ पर बहुत ज़्यादा ऑर्डर डाल रहे हैं तो उनसे पहले अपना ऑर्डर डाल देता है, या किसी इन्फॉर्मेशन के बिहाफ पे कोई इस तरीके की ट्रेडिंग करता है तो उसको Front trading कहते हैं। ये एक अनएथिकल प्रैक्टिस मानी जाती है और ऐसा करने पर उस ब्रोकर के खिलाफ या उस व्यापारी के खिलाफ जो है कानूनी कार्रवाई भी हो सकती है। तो हमें इस तरीके की प्रैक्टिसेस से बचना चाहिए और फेयर ट्रेडिंग ही करनी चाहिए। यह वीडियो शैक्षणिक उद्देश्य से बनाया गया है। हम किसी भी प्रकार की कोई फाइनेंशियल सलाह इस चैनल पर नहीं देते हैं। किसी भी प्रकार की फाइनेंशियल सलाह के लिए आप अपने फाइनेंशियल एक्सपर्ट से संपर्क कर सकते हैं।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।